नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर खोज ख़बर कार्यक्रम। आज जो देश में माहौल है उसमें एक मस्जिद, दूसरी मस्जिद, तीसरी मस्जिद और अनगिनत मस्जिद, और हर जगह भगवान की खोज और हर जगह हनुमान चालीसा। जैसे मानो देश को नया रोजगार मिला हो, और रोजगार है कि मस्जिद मस्जिद गाते जाएंगे और वहां पर अपने भगवान को ढूंढते जाएंगे, हनुमान चालीसा पढ़ते जाएंगे और शायद देश का जो विकास है इसी तरह से आगे बढ़ता जाएगा। अब देखिए ना, सारी मस्जिदों के बाद अब वापस ब्रिगेड पहुंच गई लखनऊ, और लखनऊ में उन्होंने कहा कि जो Teele Vali Masjid है वह दरअसल मस्जिद नहीं, वह लक्ष्मण टीला है, और इसके लिए पूरा का पूरा एक अभियान शुरू किया गया। हालांकि अभियान अभी रुक गया क्योंकि शायद उन्हें जो हरी झंडी मिली थी योगी आदित्यनाथ जी से, मुख्यमंत्री जी से, वह पूरी नहीं रही होगी। क्योंकि यहां पर हम आपको बता दें कि सबसे पहले योगी जी ने ही इस बात का संकेत दिया था कि लखनऊ का नाम बदलकर लक्ष्मणपुर या कोई पुर लक्ष्मण से जोड़ते हुए करेंगे, क्योंकि भाजपा लंबे समय से यह कोशिश कर रही है हमें और आपको बताने की कि दरअसल लखनऊ लक्ष्मण से जुड़ी हुई है और इसलिए यहां पर जितनी तहजीब के जो जो अड्डे हैं उनको ध्वस्त करना इस समय उनकी प्राथमिकता है, और शायद जो नया रोजगार है उसी कड़ी में यह कड़ी भी जुड़ रही है। अब देखिए ना, इसी कड़ी में एक और बहुत दिलचस्प खबर। आप और हम सब जानते हैं कि देश की राजधानी दिल्ली में Qutub Minar को लेकर भी हंगामा है। हंगामा करने वाली फौज यहां जाकर हनुमान चालीसा पढ़ चुकी है और दिल्ली पुलिस जो सफाई कर्मचारियों को सीवर और सेप्टिक टैंक में मरने के खिलाफ प्रोटेस्ट नहीं करने देती, इन उपद्रवियों के साथ खड़ी रहती है और बोलती है कि यह तो उनका बुनियादी अधिकार है, यह नहीं करेंगे तो कौन करेंगे। सवाल यहां तक होता तो ठीक होता। अब आपको जो स्क्रीन पर ट्वीट दिखाई दे रहा है उसे ध्यान से देखिए। इसमें जो चिंता जाहिर की गई है वह बहुत बड़ी चिंता है। यह जो फेक खबरें यानी फर्जी खबरें किस तरह से हम तक आप तक सिर्फ व्हाट्सएप यूनिवर्सिटीज के जरिए नहीं, अब मुख्य धारा के कॉरपोरेट मीडिया किस तरह से खबर चलाता है, इसकी ताजा तरीन मिसाल यह खबर है। सीएनएन नेटवर्क 18 यह खबर चलाता है कि केंद्र सरकार का एक मंत्रालय Qutub Minar की खुदाई का आदेश दे चुका है।
यह कोई भगवा संत या सड़क पे चलने वाला राहगीर नहीं, एक बड़ा घराना जिसकी कमान अंबानी के पास है, वह यह खबर चलाता है और कहीं से भी जब सरकार, सरकार से जुड़ा हुआ मंत्रालय इस बात का खंडन करता है, तब भी वह शर्मिंदा नहीं होता, तब भी वह यह नहीं कहता कि हमने गलती की, भ्रामक खबर चलाई, क्योंकि शायद इस भ्रामक खबर के जितने पैसे मिले, जितने व्यूअरशिप मिले और जिस तरह से ये जो नफरती उन्माद के लिए खाद मुहैया कराई जा रही है मीडिया के जरिए, उसमें, उसमें एक अलग ढंग की मिसाल यह खबर पेश करती है। और वैसे भी देखिए, सवाल सिर्फ एक दो मीडिया घरानों का या एक दो नौजवानों का नहीं है या नौजवानों की भीड़ का नहीं है। सवाल यहाँ यह है कि आज जो सरकारें चल रही हैं वह सरकारें किस बात पर फख्र महसूस करती हैं, उनकी उपलब्धियां क्या हैं, और यह उपलब्धियां आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रही हैं। देखिए, योगी आदित्यनाथ जी जो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, वह जब आरएसएस का जो मुख्य पत्र है ऑर्गेनाइजर और पांचजन्य, उसके जो 75वें साल पूरे होते हैं, उस पर जो समारोह होता है उसमें अपनी जो उपलब्धि गिनाते हैं कि उन्होंने उत्तर प्रदेश को कहां से कहां पहुंचाया, तो सबसे पहले वो नाम लेते हैं कि इस बार ईद पर रमजान के दौरान सड़कों पर नमाज नहीं होने दी। नंबर 2 अचीवमेंट, उन्होंने मस्जिदों का जो लाउड स्पीकर है उसकी आवाज को नियंत्रित कर लिया और इसके बाद तो होड़ लग जाती है। अब आप देखिए, गोवा के जो मुख्यमंत्री हैं भाजपा के, वह कहते हैं कि हमारी जो प्राथमिकता है वह यह है कि अतीत में जो मंदिर ध्वस्त किए गए हम उनको बनाएंगे। फिर उत्तराखंड के मुख्यमंत्री, वह बेचारे कैसे पीछे रहते, उन्होंने और बढ़ के बैटिंग की और उन्होंने कहा कि हम यूनिफॉर्म सिविल कोड पर एक कमेटी बनाएंगे। और इस तरह से ये सिलसिला चलता रहता है। इन तमाम मुख्यमंत्रियों के दावों को अगर आप देखें, उपलब्धियों के आप देखें, तो एक बात बहुत साफ है कि इनकी ट्रेनें आगे नहीं जा रही, इनकी ट्रेनें पीछे जा रही हैं। अतीतगामी ट्रेनें हैं। यह प्रगति की रफ्तार को इतिहास के पन्नों में दफन कर रहे हैं। सारे के सारे लोग यह बता रहे हैं कि वह इतिहास में जाकर आपको, आपके बच्चों को, हमारे बच्चों को रोजगार देंगे। और शायद यहीं पर लोकतंत्र के खतरे की घंटी बज रही है, जिसे बहुत कम लोग सुन पा रहे हैं, क्योंकि शायद बहुत से लोग इस समय चाहते हैं कि उनके बच्चे इंजीनियर और डॉक्टर ना बने, उनके बच्चे विदेशों में पढ़ने ना जाएं, उनके बच्चों के पास अच्छी कॉलर वाली नौकरियां ना हो। शायद आज देश की बहुसंख्य आबादी या मिडिल क्लास या अपर मिडिल क्लास अंदर ही अंदर चाह रही होगी कि जो योगी जी की ट्रेन जा रही है अतीत की तरफ, धामी जी की ट्रेन जा रही है अतीत की तरफ और नफरत की तरफ जा रही है, उसी में उनके बच्चे बैठ जाएं। किसी को भी कॉलेज की फीस देने की जरूरत नहीं है, ना पढ़ने की जरूरत है, ना पढ़ाने की जरूरत है, और बस नफरत और नफरत जपने की जरूरत है। अब मैं आपको ले चलती हूं अपने साथ थोड़ा पीछे। चिंता मत करिए, अतीत में नहीं, महज कुछ साल पीछे। 27 नवंबर 2019 को हैदराबाद में एक नौजवान डॉक्टर के साथ बहुत ही बर्बर घटना घटित हुई। उसका अपहरण किया, सामूहिक बलात्कार किया और फिर हत्या। इसने भीषण पैमाने पर लोगों के गुस्से को उबाल दिया। लोग नाराज थे, लोग जस्टिस, न्याय की मांग कर रहे थे और पुलिस, हैदराबाद पुलिस बहुत तगड़े ढंग से घिर रही थी। अपनी नाकामी की वजह से लोग बोलने लग गए थे कि वह किसी रसूख वाले को बचाना चाहती है। और फिर एक ड्रामेटिक टर्न आया, नाटकीय अंदाज में एनकाउंटर होता है। 6 दिसंबर को एनकाउंटर होता है। 4 लोग चुनकर हैदराबाद पुलिस मारती है। और फिर जो पुलिस के खिलाफ गुस्सा था लोगों में, वह वाहवाही में तब्दील हो जाता है। पुष्प वर्षा होती है और तमाम जगहों पे बताया जाता है कि इसी तरह से इंस्टेंट जस्टिस यानी त्वरित न्याय होना चाहिए। उस समय भी कुछ तर्कवान लोग थे जो साफ-साफ कह रहे थे, चुनौती लेते हुए कह रहे थे, क्योंकि बहुत बड़ा जोखिम था, जनता बड़े पैमाने पर खुश थी कि कम से कम न्याय तो हुआ, लड़की को न्याय मिला। लेकिन उस समय भी लोग कह रहे थे कि ये एनकाउंटर फर्जी है। फर्जी एनकाउंटर यानी असली दोषियों को बचाने के लिए पुलिस ने कुछ निर्दोष लोगों को निशाने पर लिया है। और देखिए 2019 से लेकर 2022 में सुप्रीम कोर्ट के दखल के बाद जो जांच कमेटी की रिपोर्ट है, वह रिपोर्ट सामने आती है। यह रिपोर्ट शुरू में बंद लिफाफे के अंदर दी गई कोर्ट में, जिसे चुनौती दी सुप्रीम कोर्ट में वरिष्ठ वकील वृंदा ग्रोवर और उनकी टीम ने। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इस रिपोर्ट को तुरंत खोला जाना चाहिए, सार्वजनिक किया जाना चाहिए, इसमें कोई भी नेशनल इंटरेस्ट दांव पे नहीं लगा हुआ है। और उसके बाद जो सामने आया, सुप्रीम कोर्ट के पैनल ने साफ-साफ तौर पे कहा कि जो 10 पुलिसकर्मी हैं उनके खिलाफ मामला दर्ज होना चाहिए। ये एनकाउंटर फर्जी था। 4 भारतीय नागरिकों को जिस तरह से पुलिस ने अपनी जान बचाने के लिए गिरफ्तार किया था, यह मामला गलत था। इस मसले पे हमने बात की वरिष्ठ वकील वृंदा ग्रोवर से। आइए चलिए देखते हैं कि वृंदा किन बिंदुओं को लेकर इस लड़ाई को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रही हैं।
सत्ताईस ग्यारह दो हज़ार उन्नीस को उनको अरेस्ट किया जाता है और या उनतीस को, और छह बारह को आ, हमें पता चलता है कि पुलिस इन्वेस्टिगेशन के दौरान उनको कहीं लेके गई और उनकी हत्या हो जाती है। और पुलिस और खासकर पुलिस के जो वरिष्ठ अधिकारी हैं वो इस बात को प्रेस कॉन्फ्रेंस में बिल्कुल एज अ ग्रेट अचीवमेंट बताते हैं और लोग पब्लिक उसको सराहती है और बताया जा रहा है कि देखिए इंसाफ हो गया,
फूलों की वर्षा हो रही है।
बिल्कुल। तो ये बहुत खतरनाक है। इसमें क्या हो रहा है, पुलिस लोगों की बेचैनी और परेशानी का फायदा उठाकर, जो हमारा रूल ऑफ लॉ है, जो हमारा सिस्टम है कि पुलिस का काम है इन्वेस्टिगेशन करना और कौन दोषी है निर्दोष है, ये बातें, ये तथ्यों को उनको केवल जुडिशरी के सामने रखना है। यहाँ तो पुलिस जुडिशरी का रोल ही खत्म कर रही है और अपना काम जरा नहीं कर रही है। आपकी क्या इन्वेस्टिगेशन हुई, आप कैसे इस नतीजे पे पहुंचे कि फला फला ने ये कांड किया है, उसका कोई जिक्र नहीं है। अपना काम करने के बजाय पूरी जुडिशरी और कोर्ट्स के काम को साइड पे रख के ये कह के ओ डिले हो रहा है, डिले हो रहा है, हम फटाफट डिसाइड करेंगे। ये कितना खतरनाक मोड़ है हमारे देश के लिए। ये रूल ऑफ लॉ को खत्म करता है, ये जुडिशरी के रोल को यूसर्प करता है और ये पुलिस को ये इजाजत देता है कि वो डिसाइड करे कौन दोषी है कौन निर्दोष है और वहीं के वहीं लोगों को रफा दफा करे। इस देश में बहुत लंबा इतिहास है इस तरह के पुलिस रवैया के, चाहे वो पंजाब हो चाहे वो और कहीं हो। अब औरतों के नाम पर जिस पर
जी। एक चीज वृंदा, मैं आपसे जानना चाहूंगी कि आपने जो दखल किया इसमें, वो कहाँ किया, आपका इंटरवेंशन कहाँ हुआ और आपने क्या सोच के इंटरवीन किया इस मामले में?
देखिए, बहुत अहम बात है कि महिला हिंसा के नाम पर पुलिस काम तो करती नहीं है, एफआईआर तो लिखती नहीं है। इस केस में भी जब कंप्लेंट पेरेंट्स कर रहे थे कि वो कह रही है मैं फंसी हुई हूँ, कोई एफआईआर नहीं दे रहा था और उनको दौड़ाया जा रहा था और फिर ये हादसा होता है। सबसे पहला हस्तक्षेप हैदराबाद में जो महिला एक्टिविस्ट हैं, जो ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हैं, चाइल्ड राइट्स एक्टिविस्ट हैं, उन्होंने सबसे पहले उसी शाम को चिट्ठी लिखी तेलंगाना हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को। उस चिट्ठी को चीफ जस्टिस साहब ने आठ बजे डिवीजन बेंच को निर्देश दिया कि ये चिट्ठी को एक पीआईएल के रूप में आप स्वीकार कीजिए और इमीडिएटली इस पर सुनवाई हो। उस दिन रात को आठ बजे तेलंगाना हाई कोर्ट में सुनवाई होती है और वो बॉडीज को प्रिजर्व करने का आदेश देता है अदालत, ताकि जो सबूत है कि असल में ये क्या कोई मुठभेड़ थी या लोगों को मार दिया, ये बात के सत्य तक पहुंचना तो बहुत अहम बात है कि इसमें हस्तक्षेप सबसे पहले विमेन्स राइट्स एक्टिविस्ट का लेटर करता है जो नकारते हैं पुलिस के इस तरह के रवैये को। तो ये औरतें ये नहीं मांग कर रही कि पुलिस की लॉलेसनेस से हमारी हिफाजत इस देश में नहीं होने वाली, ये बात हम लोगों को स्पष्ट है। उसके बाद मुझे उन्होंने रिक्वेस्ट किया कि मैं तेलंगाना हाई कोर्ट आकर उनके लिए इस केस में पेश हूँ। वहां पर हमें हाई कोर्ट से बहुत इमीडिएट रिलीफ मिले और बॉडीज को प्रिजर्व किया गया। हमने और भी बहुत सारे एविडेंस बोले कि भाई किस तरह के वेपन्स यूज किए, उसको इमीडिएटली कस्टडी में लिया जाए, वहां का जो एरिया है उसको सिक्योर किया जाए, कौन सी गाड़ी से गए, कौन से रजिस्टर लिए गए, कहाँ पे उनको रखा गया, हर चीज पुलिस के काम में कागजों में लिखी होती है, जनरल डायरी होती है, अगर आप आर्म्स एंड एम्यूनिशन ले रहे हैं उसका रजिस्टर होता है, व्हीकल का लॉग बुक होता है, ये सबको सिक्योर किया जाए। जब हम लोग ये ये आदेश हमको इमीडिएटली हैदराबाद हाई कोर्ट से मिल रहे थे तो यहाँ पर दो वकीलों ने अपने नाम से एक पीआईएल दाखिल करी। वैसे उन वकीलों को शायद जानकारी नहीं थी कि हैदराबाद हाई कोर्ट ये केस देख रहा था, खैर उन्होंने कर दिया। उस वक्त के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने बिल्कुल उसमें इमीडिएट इंटरवेंशन किया और कहा कि ये इंस्टेंट जस्टिस का जो दौर है ये देश में नहीं स्वीकार कर सकते और एक commission of inquiry headed by a former जज of the Supreme Court of India उन्होंने नियुक्त की। अब ये कमीशन को बनने बैठाने में समय लगता है, एडमिनिस्ट्रेशन को, हमारे को ये घबराहट थी कि उस बीच में जो एविडेंस है, क्योंकि आफ्टर ऑल कमीशन तो दोबारा एक पीआईएल उन्हीं पिटिशनर्स के नाम से जिन्होंने तेलंगाना हाई कोर्ट में लीड पिटिशनर जिसमें केस सजाया, जो खुद एक जर्नलिस्ट हैं, विमेन्स राइट्स एक्टिविस्ट हैं, उनके नाम से मैंने फिर एक पिटिशन सुप्रीम कोर्ट में दाखिल किया और सुप्रीम कोर्ट ने हमें कहा कि आप जाकर हाई कोर्ट से सब आदेश ले सकते हैं, कलेक्शन ऑफ एविडेंस।
वो खत्म ना कर दी जाए।
तो हम वापस हाई कोर्ट गए और हाई कोर्ट ने फिर सारे एविडेंस को सिक्योर किया। इसके बीच में स्टेट का जो रवैया था वो बहुत ही अनफॉर्चुनेट था। उन्होंने वो उन्होंने कहा हमने एक एसआईटी बना दी है, वो देख रही है जो कर रही है। और फिर कमीशन के सामने भी के सजाया ने एफिडेविट डाला, हमने सारे डॉक्यूमेंट्स डाले, कमीशन ने देखा कि हमारी पहल पर ये पूरी बातें सामने आई और कमीशन ने हमें इजाजत दी कि हम सारा एविडेंस देख सकते हैं और हमने ओरल और रिटन आर्ग्यूमेंट्स कमीशन के सामने मैंने पेश करी।
जी, और फिर वो कमीशन की रिपोर्ट आई जो बंद लिफाफे में पहुंची, उसे खोलने के लिए तैयार नहीं थे।
जी, वो सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम कोर्ट में हमने फिर इंटरवेंशन डाली कि हमारी हमें सुनी जाए। सुप्रीम कोर्ट में स्टेट ऑफ तेलंगाना, बहुत दिलचस्प बात है, अब स्टेट ऑफ तेलंगाना को किसकी फिक्र होनी चाहिए? औरतों की, देश की, क्या देश में रूल ऑफ लॉ है, या कि उन चंद पुलिस वालों की जिनके ऊपर प्रोब चल रही है। खैर state of Telangana supreme court में आके कहता है कि इसका बहुत कुछ ऐसे इफेक्ट हो सकता है, इसको बंद ही रखिए। अब ये कमीशन ऑफ इंक्वायरी एक पब्लिक कमीशन ऑफ इंक्वायरी थी, लोगों ने बैठ के सुना है, सारी गवाहियां पब्लिक में हुई हैं, और ये पब्लिक रिसोर्सेज से जब होते हैं, ये कोई सीक्रेट अफेयर नहीं हो सकता डेमोक्रेसी में। तो चीफ जस्टिस साहब इस मामले में बिल्कुल स्पष्ट थे। उन्होंने कहा ये पब्लिक इंपॉर्टेंस का इशू है कि अगर एक फेक एनकाउंटर किया है तो ये बात लोगों को जाननी चाहिए, और क्यों हाँ, और क्यों स्टेट इसको दबा रहा है?
नेशनल सिक्योरिटी का नहीं है कि छुपाया जाए।
ये ये सवाल एक्चुअली स्टेट के ऊपर उठता है कि आप क्या छुपाना चाहते हैं? आप क्या इन आ, पुलिस वालों का, की सुरक्षा करना चाहते हैं कि आप रूल ऑफ लॉ को मेंटेन करेंगे? और उन्होंने कहा ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, और सारी पार्टीज को, और ऑफ कोर्स पूरे मीडिया के पास वो रिपोर्ट है, और वो रिपोर्ट साफ दिखाती है कि हर स्टेज पर पुलिस ने हर, मतलब कि अगर आप सीआरपीसी जिस जो निर्धारित करती है कि क्या इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, उसके हर सेक्शन का उल्लंघन करके तेलंगाना पुलिस ने दिखा दिया है इस केस में। तो चीफ जस्टिस साहब ने वो रिपोर्ट इमीडिएटली हम सबको अवेलेबल करवाई।
जी, तो इस तरह से पब्लिक या सब जनता के सामने आया कि किस तरह से फर्जीवाड़ा किया, किस तरह से एनकाउंटर फर्जी था और पूरे मामले को लोकप्रिय हासिल करने के लिए तेलंगाना पुलिस ने पूरा ड्रामा किया था। और शायद आप लोगों का दखल ना होता तो जिस तरह से इंस्टेंट जस्टिस और खास तौर से महिला हिंसा वाले मामले में तो पूरा माहौल बना दिया गया है कि तुरंत फांसी दे दी जाए, तुरंत मार डाला जाए, ताकि बड़े दोषी हमेशा बच जाते हैं, हमने ये देखा है। बहुत बहुत शुक्रिया वृंदा NewsClick से बात करने के लिए। और इस तरह के दखल से मुझे लगता है कि एक बड़ी राहत ये है कि जो त्वरित न्याय का एक पूरा हिसाब बन गया है, कहीं बुलडोजर चलने लगता है, कहीं इंकाउंटर होने लगता है, कहीं लिंचिंग होने लगती है, शायद इन सब के लिए एक एग्जाम्पल ये जो हस्तक्षेप है, ये जो इंटरवेंशन है, ये बनाता है कि कानून का काम कानून वालों को करना चाहिए। एक प्रोसेस है जो अभी तक हमारे देश के संविधान और सीआरपी सी एक्ट में, कानूनों में लिखा हुआ है, धाराएं हैं, तो शायद ये याद दिलाना बहुत जरूरी है। शुक्रिया।